हाँ साथियों नमस्कार, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। ये महत्वपूर्ण सीरीज 1000 प्रश्नों की कामयाबी सीरीज, इस सीरीज में आप जुड़ करके बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे। उम्मीद कर रहा हूं आप अपना ख्याल रख रहे होंगे, अपने परिवार वालों का ख्याल रख रहे होंगे और परिवार वालों की उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश भी कर रहे होंगे। तो चलिए आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों आप इस कक्षा में बहुत अच्छा ग्रहण कर रहे हैं, बहुत प्यारा ग्रहण कर रहे हैं, सारी चीजों को आप ढंग से एक एक ऑप्शन पर बात कर रहे हैं, एक एक विकल्प पर बात कर रहे हैं। तो आज की कक्षा की शुरुआत करें। आप सबसे गुजारिश कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों तक अपने इस चैनल का प्रचार करें, भेजें, ताकि उनको भी इस चैनल से लाभ प्राप्त हो सके। चलिए आज की कक्षा का हम पहला प्रश्न रखते हैं। आज की कक्षा का पहला सवाल आपके लिए ये रहा। देखिए, श्रद्धा एक सामाजिक डैश डैश है, उपयुक्त शब्द चुनकर उपरोक्त वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति करें। दोस्तों मैं एक बात पर आपको पहले भी ले, ले गया हूं काफी बार, और मैं आज फिर से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि ये जो उपरोक्त है ना बेटा, ये जो उपरोक्त है ना, ये उपरोक्त होता ही नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है, उपयुक्त होता है। क्या होता है? उपयुक्त होता है। उपरोक्त गलत लिखा होता है। तो ये चाहे तो वो पेपर में लिखा हो और चाहे ये टाइपिंग मिस्टेक हो, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा आप, ठीक है। अब यहाँ पर क्या दिया हुआ है, श्रद्धा का, श्रद्धा एक सामाजिक प्रवंचना नहीं साहब, सामाजिक प्रभाव है नहीं, सामाजिक भाव है। सामाजिक क्या है? भाव है। अपराध भी नहीं है दोस्तों, क्या नहीं है? अपराध। देखो श्रद्धा कोई अपराध है क्या? श्रद्धा किसी पर किस, किसी में श्रद्धा रखना अपराध है क्या? श्रद्धा का तो क्या होता है दोस्तों, भाव होता है। तो प्रेमचंद जो आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, उनकी एक बहुत शानदार श्रद्धा और भक्ति और प्रेम से संबंधित निबंध चलते हैं, आपको पता होना चाहिए। तो श्रद्धा विस्तार चाहती है और प्रेम एकांत, ये उनका कथन है। <clears throat> क्या दोस्तों, श्रद्धा विस्तार चाहती है और प्रेम एकांत। जैसे आप श्रद्धा, श्रद्धा का मतलब ये हुआ, आप जिस आदमी में श्रद्धा रखते हो उससे आप प्रेम भी करते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये आवश्यक नहीं है कि जिससे आप प्रेम करते हो उसमें श्रद्धा रखते हो। प्रेमी के सामने आप झुकते थोड़ी हो, नहीं। प्रेमी के सामने आप अपने आप को नतमस्तक थोड़ी करते हो, नहीं। लेकिन श्रद्धा में आप उसके सामने जिसके जिसमें आपकी श्रद्धा है उसके सामने नतमस्तक होते हैं। देवताओं में आपकी क्या होती है? श्रद्धा। लेकिन सामने के प्रेमी के सामने तो आपकी आपका प्रेम होता है। और प्रेम एकांत चाहता है, बिल्कुल एकांत चाहता है। प्रेम के बारे में आप किसी को नहीं बताओगे, किसी को नहीं एहसास कराओगे, सिर्फ सामने वाले के अलावा। और श्रद्धा में देखो, आप श्रद्धा में किसी भी देवता को मानते हैं तो आप पचासों को बताओगे कि चलिए भाई इस देवता को मानिए, इस संत को मानिए, ये बहुत अच्छे प्रवचन करते हैं और बहुत अच्छे जीवन की दिशा बताते हैं। तो आप ध्यान रखें, श्रद्धा हमेशा भाव है। क्या है दोस्तों? भाव। इसलिए इसका सही उत्तर बनेगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट, अगला सवाल ये रहा आपके लिए, देखिए कितना प्यारा सवाल है। निम्नलिखित में से किस वाक्य का प्रथम पद अशुद्ध है? प्रथम पद अशुद्ध है दोस्तों, प्रथम वर्ण होना चाहिए था मेरे हिसाब से, यहाँ पर पद की जगह क्या होना चाहिए था, वर्ण, लेकिन यहाँ पर पद दिया है तो मान लेते हैं। सशक्त, इसमें प्रथम ये है, बिल्कुल सही है। स ये वाला ही आता है। अति इंद्रिय, ये बिल्कुल ठीक है। क्यों ठीक है? क्योंकि ये अति और इंद्रिय से मिलकर बना है। किससे मिलकर बना है दोस्तों? अति और इंद्रिय से, तो ई और ई मिलकर के बड़ा हो जाता है, ठीक है ना, तो ये बड़ी मात्रा है, बिल्कुल ये भी ठीक है। लेकिन यहां देखिए बड़ी गड़बड़ है साहब, यहां बहुत भारी गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है सर? यहां पर नी और इसमें रोग जुड़ने पर अलग अलग रखोगे तो ऐसे ही है, नी उपसर्ग है इसमें, लेकिन नी के साथ में र जुड़ने से, रोग जुड़ने से ये नी है ना दोस्तों, ये बड़ा हो जाता है और इस प्रकार से निरोग शब्द में नी बड़ा आता है, तो इसका पहला पद है ना ये अशुद्ध है दोस्तों। निर्दोष में ऐसे ही लिखा जाता है, बिल्कुल ठीक है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके लिए। क्या कहता है सवाल, देखिएगा। पीछे पीछे चलने वाला, इस वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। पीछे पीछे अनुगामी, अनुगामी का मतलब पीछे पीछे चलने वाला ही होता है, ये एकदम सही उत्तर है इसका। पीछे पीछे चलने वाला, अनु का मतलब पीछे होता है और गामी का मतलब चलने वाला, गमन करने वाला। पीछे पीछे चलने वाला अनुगामी होता है। मित्र, मित्र नहीं होता भाई, साथ साथ चलने वाला मित्र होता है। और साथ साथ यात्रा करने वाला क्या होता है, सहयात्री होता है। और अनुव्रती यानी बाद में होने वाली वृत्ति क्या कहलाती है, अनुव्रती कहलाती है। इसलिए इसका सही उत्तर ऑप्शन ए बनेगा। क्लियर है? हाँ जी सर। चलो नेक्स्ट अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है देखिएगा। ये रहा अगला सवाल आपके लिए स्क्रीन पर, बहुत जबरदस्त सवाल है, एक लाख रुपए का सवाल है ये, देखिएगा। उपयुक्त विशेषण शब्द चुनकर निम्न वाक्य को पूर्ण करें। उपयुक्त विशेषण, विशेषण चिथड़े लपेटे, तो देखो चिथड़े, चिथड़े, चिथड़े और लपेटे के लिए जो विशेषण होगा ना वो कौन सा सही बनेगा? उचित अनुचित बात के लिए हो सकता है कि ये बात उचित है या अनुचित है, तो ये तो बात का विशेषण हो सकता है, बिल्कुल समझ में आ रही है बात। लेकिन फटे पुराने चिथड़े, ये सही जो लगता है मुझे। चिथड़े मतलब कपड़े, फटे पुराने चिथड़े, अगले पिछले चिथड़े थोड़ी होता है, और नए पुराने यहाँ नवीन और प्राचीन दिया हुआ है ये भी नहीं होता, ये सही है। तो ऑप्शन बी इसके लिए सही आंसर बनेगा दोस्तों। क्लियर है? चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, बहुत बेहतरीन सवाल है, सभी बेहतरीन सवाल होते हैं दोस्तों अपने आप में, बस ध्यान आपको रखना है कि आप इसे कैसे हैंडल कर रहे हैं। देखिए, विषधर वह जो विष को धारण करता हो, उपयुक्त उक्त विग्रह किस समास के अनुसार किया गया है? अरे भाई द्वंद्व में क्या होता है, दोनों पद प्रधान होते हैं, माता पिता, पद प्रधान होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। माता पिता, भाई बहन, रात दिन, ये होते हैं द्वंद्व समास में। संबंध तत्पुरुष में होता है राजपुत्र, राजा का पुत्र, राजा का पुत्र। तो पुत्र का किससे संबंध हो गया? राजा से। ये तो संबंध तत्पुरुष की बात है। कारक चिन्हों का तत्पुरुष में लोप होता है। कारक चिन्हों का क्या होता है यहाँ? काका क्या हो गया? लोप हो गया, तो राजा का पुत्र। लेकिन ये संबंध कारक का लोप हुआ है, इसलिए संबंध कारक, संबंध तत्पुरुष कहलाएगा। कर्मधारय, कर्मधारय में पहला पद विशेषण, दूसरा विशेष्य होता है। और यहां पर देखिए बहुव्रीहि, बहुव्रीहि में कोई अन्य अर्थ निकलता है, तीसरा अर्थ निकलता है, दोनों ही पद क्या होते हैं? अप्रधान होते हैं। यहां पर भी वो हो रहा है विष और धर। विष को कोई भी रख सकता है, कोई डॉक्टर रख सकता है। विष यानी ड्रग्स, ड्रग्स आप ध्यान दें, ड्रग्स को मतलब तो मेडिकल और किसी भी चीज से लगाइएगा, मैं आपको दूसरे शब्दों में समझाता हूं। विष जहर, और जहर तो छिपकली भी रखती है, जहर तो कुत्ते में भी होता है, जहर तो इंसान में भी होता है, यस नो, सब में होता है। लेकिन क्या सबको विषधर कहा जाता है भाई? नहीं ना, विषधर हर हर उस चीज को कहा जाता है जिसमें जहर होता है। नहीं, विषधर तो हमने किसी एक चीज के लिए पर्टिकुलर काम में लेने लग गए विषधर शब्द को। सांप, किसको? सांप। यस और नो दोस्तों? यस। तो विषधर के लिए जो अर्थ निकल रहा है तीसरा, वो क्या निकल रहा है? सर्प या सांप। तो इसलिए इसका सही उत्तर जो बनेगा दोस्तों वो बनेगा बहुव्रीहि। क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल ठीक है। अगला सवाल ये रहा आपके लिए। क्या कहता है सवाल, देखिएगा दोस्तों। सवाल कहता है कि भास्कर शब्द के शुद्ध संधि विच्छेद का चयन कीजिए। ये भास्कर शब्द रहा और ये भा धन स्कर, ऐसा तो मैंने कोई शब्द आज तक देखा नहीं, और भासक धन र ऐसा भी नहीं देखा। ये इसका सही उत्तर है। देखो कितना इजी, कितना सरल देते हैं। आपको क्या समझा यार, हा? पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझा है क्या? इतना इजी पूछा है यार। देखो भास और कर, ऐसे कौन संधि कराता है, ऐसे कौन संधि कराता है? ये विसर्ग संधि का उदाहरण है, जबरदस्त। कौन सी संधि का उदाहरण है? विसर्ग संधि का उदाहरण है। देखो भा धन कर, तो क्या बना? भास्कर बना, भास्कर बना दोस्तों। तो विसर्ग संधि के अंतर्गत आएगा option C right answer. Clear? हाँ जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए क्या कहता है। अगला सवाल ये रहा आपके लिए। क्या है सवाल? सवाल है दोस्तों बहुत प्यारा सा, निम्नलिखित में से तलवार शब्द के पर्यायवाची का चयन कीजिए या करें। तलवार, तलवार, तलवार को किस किस नाम से जानते हो आप? जानते हो ना? असी कहा जाता है तलवार को, हाँ जी बिल्कुल। खड़ग कहा जाता है तलवार को, बिल्कुल। कृपाण कहा जाता है तलवार को, बिल्कुल। ध्यान रहे ये सब के सब शमशीर कहा जाता है तलवार को। क्या कहा जाता है? शमशीर कहा जाता है तलवार को। तो इस सब के सब तलवार के पर्यायवाची हैं। यहां देखो कीर, कीर किसको कहते हैं? तोते का पर्यायवाची है, तोते का। कीर किसका पर्यायवाची है? तोते का पर्यायवाची है। कुंभिल नहीं भाई। चाप, चाप कोण का पर्यायवाची है। और खंग, खंग तलवार को कहते हैं, इसलिए इसका सही उत्तर जो है वो आपका क्या बनेगा दोस्तों? वो खंग बनेगा। यानी तलवार का पर्यायवाची जो शब्द है वो क्या है? खंग। Right, option D correct answer. आगे बढ़े, अगला सवाल ये रहा आपके लिए। क्या कहता है अगला सवाल, गौर कीजिएगा। निम्नलिखित में से तलवार, ये तो वही है, ये तो वही है, ये तो वही है, सवाल बदला नहीं है। अब बदलेंगे सवाल को, ये देखिएगा सवाल बदलते हैं। क्या कहता है, दिए गए शब्दों में से समंजित, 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 पहले तो इसको समझ लो कि समंजित क्या होता है। अच्छी तरह से, प्रकार से जोड़ा हुआ या अच्छी प्रकार से एक जगह किया हुआ क्या कहलाता है? समंजित। इसका विलोमार्थी शब्द का पहचान करें। मंजित क्या है? तो मांझना होता है, अच्छी तरह से मंजा हुआ। अमंजित का मतलब अच्छी तरह से नहीं मंजा हुआ। समायोजित का मतलब तो होता है समायोजन, और कुसमायोजन, समायोजन का मतलब आप किसी माहौल में ढल गए हो, अपने आप को ढाल चुके हो, वो समायोजन होता है। तो यहां पर इसका आंसर जो बनेगा ना, असमंजित बनेगा दोस्तों। इतना सरल क्यों पूछता है कोई एग्जामिनर, मुझे तो समझ में ही नहीं आया आज तक। अगला देखो, निम्नलिखित में से उस वाक्य का चयन करें जिसका पदक्रम शुद्ध ना शुद्ध हो। हो पूछा है भाई, हो पूछा है, बता देंगे क्या? बता देंगे सर। तो आ जाओ दोस्तों, मैं यहां पर लिए चल रहा हूं आपको। अंगद ने रावण से दो टूक बात कही कि मेरे पैर जमीन से हटकर हटाकर दिखाओ, तो राम ने बिना सीता के वापस, तो राम बिना सीता के वापस चले जाएंगे। ओहो, लाइन बहुत बड़ी है, पंक्ति बहुत बड़ी है, लेकिन ये शुद्ध है। अंगद ने रावण से दो टूक बात कही, बिल्कुल ठीक है, सीधा सीधा पदक्रम, उल्टा सीधा नहीं होना चाहिए, ये एकदम सही सही बात कही गई है, लिखा गया है ना वो क्रम से लिखा गया है। यहां पर देखें अगले में, दो टूक कह देना ही होगा, आज की नाच नचाना नाच ठीक नहीं तुम्हें। ये क्या तुम्हें ठीक नहीं, ये आगे पीछे कर रखा है, गड़बड़ कर रखी है। निन्यानवे के फेर में दोपहर को दतुअन करता है जेठामल तीसरे पहर को। अरे साहब पढ़ते ही आप अंदाजा लगा लोगे।
वह घर जाती ही नहीं, कैसी पट्टी मेरे बेटे को पढ़ाई तुमने। अरे वह घर जाता ही नहीं, ये तो ठीक है जाता ही नहीं, लेकिन यहां से करो ना, मेरे बेटे को कैसी पट्टी पढ़ाई तूने कि वह घर जाता ही नहीं, तो ऐसा होना चाहिए था, ये भी गलत है। ऑप्शन ए राइट आंसर। ठीक है, बड़ा सा बड़े बड़े ऑप्शन दे करके, बड़े बड़े विकल्प दे करके छोड़ना नहीं है ऐसे सवालों को, बहुत सरल होते हैं। यहां से एक नंबर आराम से लिया जा सकता है। ऐसे देखते ही बोलो कौन पढ़ेगा इसको, बहुत आसान है, बहुत सरल है। हिंदी वैसे भी सरल ही है पढ़ने वालों के लिए। अगले सवाल पर आते हैं। ओस का पानी होना अशुद्ध मुहावरे के रेखांकित शब्द को सही शब्द से बदले। बदल देंगे, पानी थोड़ी होता है, बूंद होता है। क्या होता है? बूंद। ये रहा, बुलबुला नहीं होता। ओस की बूंद होना, किसकी बूंद होना दोस्तों? ओस की बूंद होने का मतलब होता है क्षण भंगुर होना। थोड़ी देर के लिए रहती है उसकी बूंद सुबह सुबह, फिर बाद में गायब हो जाती है, लोपित हो जाती है, लुप्त हो जाती है। ठीक है, तो इसके लिए सही उत्तर जो बनेगा आपका वो बूंद बनेगा दोस्तों। चलिए अगला सव, अगला जो सवाल है वो क्या कह रहा है देखिएगा। पहले पैदा होने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। पहले पैदा कौन होता है वो देखो, पहले पैदा होता है दोस्तों जो अग्रज कहलाता है। पूर्व, पूर्व का मतलब पहले होता है, लेकिन जय ये शब्द इसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है, ध्यान रखना। अग्र का मतलब होता है पहले और जय का अर्थ होता है जन्म लेने वाला। तो इसका सही जो उत्तर बनेगा ना वो क्या बनेगा दोस्तों, वो बनेगा अग्रज। राइट राइट सर, इस बात को आपको ख्याल रखना है। क्लियर है ना? क्लियर है दोस्तों। अनुज बाद में जन्म लेना, छोटे भाई को अनुज कहते हैं, अग्रज बड़े भाई को अग्रज कहते हैं जो पहले पैदा हो गया हमसे। पूर्वज, पूर्वज तो हमारे जो पीढ़ियां हैं, पुरानी पीढ़ियां हैं, उनको पूर्वज कहा जाता है। जैसे हमारे दादा हमारे पूर्वज हैं, उनके पिता हमारे पूर्वज हैं, उनके भी पिता हमारे पूर्वज हैं। पूर्वगामी जो पहले चला गया है उसको क्या कहते हैं? पूर्वगामी कहते हैं। क्लियर है? चलिए अगला सवाल ये रहा आपके लिए। क्या कहता है सवाल आपके लिए तो बड़ा इजी होगा। वाक्य विन्यास की दृष्टि से शुद्ध वाक्य का चयन करें। जनता शासक की आज्ञा का पालन करती है। मुझे तो ये पहला ही ठीक लग रहा है, जनता शासक की आज्ञा का पालन करती है। फिर आगे और देख लेते हैं, पालन करती है जनता शासक, हम्म हम्म आगे पीछे पदक्रम वाला दोष ही है इसमें भी। कौन सा दोष है? पदक्रम, पदों को आगे पीछे करके लिखा गया है। जनता आज्ञा का पालन करती है शासक की। अरे वाह, ऐसे कौन लिखता है? ये कोई गाना थोड़ी लिखा हुआ है। शासक की आज्ञा का जनता पालन करती है, ना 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 ना, पहले आएगा जनता शासक की आज्ञा का पालन करती है, जनता शासक की आज्ञा का पालन करती है। एकदम सही उत्तर है दोस्तों ये। क्लियर है? अगले उदाहरण पर चलते, अगले सवाल पर चलते हैं। सवाल देखिएगा क्या कहता है, बहुत प्यारे सवाल है।
सवाल है, मुझे नहीं मिला मौका, हाँ मुझे नहीं मिला मौका, तो मौका आएगा। दर्शन नहीं मिला क्या? दर्शन नहीं हुए, यहां पर होता दर्शन नहीं हुए तो हो जाता। समय नहीं मिला, मुझे समय नहीं मिला ना, ये कोई मुहावरा थोड़ी बनता है, ये कोई बात थोड़ी बनती है। और ये समय जो है ना, ये देखो आगे क्या लिखा हुआ, विदेशज शब्द चुनकर उक्त वाक्य को पूर्ण करिए। मौका है ना, मौका कौन सी भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का शब्द है दोस्तों, मौका प्रस्त, मौका प्रस्त ये अरबी भाषा का शब्द है। ये जो अरबी और फारसी भाषा के शब्द होते हैं ना, ये फिल्मी दुनिया में ज्यादा चलते हैं। आपने गाना सुना होगा, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे, ये सुना है कि नहीं सुना है? चलिए खैर, तो यहां पर सही उत्तर क्या बनेगा? मौका बनेगा दोस्तों। साथ, मुझे साथ नहीं मिला ना, साथ, ये देखो ये साथ है ना, ये आपके विदेशी शब्द नहीं है, इसका ख्याल रखना है। विदेशी पूछा है तो मौका है, राइट राइट सर। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके लिए, बहुत बेहतरीन सवाल है। क्या है देखें, सो सुंदर मादक मदिरासी खंजन द्रग सुखप्रद प्रभुतासी। इसमें क्या पूछा है? अलंकार पूछा होता ना दोस्तों, तो अलंकार तो सी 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 जहां आता है ना, वहां हम उपमा दे रहे हैं दोस्तों। क्या दे रहे हैं? उपमा। तो ये सी और ये सी जो है, ये कौन से अलंकार के अंदर आती है? उपमा अलंकार में आते हैं दोस्तों। ये कीवर्ड मान लीजिए अलंकार का, कौन से अलंकार का? उपमा अलंकार का। उपमा अलंकार के कुछ भेद होते हैं दोस्तों, जैसे पूर्णोपमा, लुप्तोपमा, मालोपमा। ध्यान रखिएगा। उक्त पंक्तियां निम्न में से किस अलंकार का उदाहरण है? अलंकार पूछा तो उपमा है ना, ओहो उपमा नहीं है, यहां तो कुछ और दिया हुआ है। उभयालंकार, पाश्चात्य अलंकार, शब्दालंकार और अर्थालंकार। अलंकार कितने प्रकार के होते हैं? अलंकार हिंदी में तीन प्रकार के होते हैं। एक अर्थालंकार, यानी जब चमत्कार या जो विशेषता है वो अर्थ में हो, जब शब्द में हो चमत्कार, जब दोनों में हो चमत्कार तो उभयालंकार। शब्द में हो तो शब्दा, अर्थ में हो तो अर्थालंकार, और दोनों में हो तो उभयालंकार कहलाता है। यहां दोस्तों किसमें है? अर्थ में चमत्कार है, इसलिए इसका सही उत्तर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन डी, अर्थालंकार। क्लियर है? अलंकार वाला जो टॉपिक लेंगे हम तब आपको बहुत बेहतर तरीके से समझाया जाएगा दोस्तों। ये लास्ट सवाल है आज की कक्षा का, इस पर भी आपका ध्यान चाहूंगा my dear. बिल्कुल आइए, उसको पसंद है यहां पर क्या पसंद है? हल्दी। उपयुक्त तत्सम पूछा है ना, हल्दी तो तद्भव है, इसका तो हरिद्रा होता है जी। तत्सम क्या होता है? हरिद्रा होता है। हींग नहीं, ये भी नहीं है, ये भी तद्भव है। और हरड़ ये भी तद्भव है। लहसुन तत्सम है, लहसुन क्या है दोस्त? तत्सम है। तो इसका जो तद आ, तद्भव होता है वो होता है लहसुन। क्या होता है? लहसुन। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसका सही जवाब जो बनेगा ऑप्शन डी बनेगा। तो चलिए आज की कक्षा में इतना ही रखते हैं। आप सबको कक्षा कैसी लग रही है आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बता ही रहे हैं आप सबने बहुत अच्छा प्यार दे रखा है, बहुत अच्छा सपोर्ट किया हुआ है। आपकी बदौलत हम यहाँ पर मेहनत करते हैं, आप सब तक ये बातें पहुंचाते हैं। जानकारियां जितनी आपके पास में कलेक्ट होती जाए आप उतने ही निखरते चले जाएंगे दोस्तों। अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार वालों का ख्याल रखिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं पूरी कक्षा देखने के लिए। आने वाली कक्षा में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।